सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। दोस्तों मेरा नाम है मनीष और आप देख रहे हैं tech Ton. दोस्तों ये मेरे पास एक फॉर्म है, age declaration form. इस फॉर्म का ज़रूरत तब पड़ता है जब आप वोटर कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं। जब आप ऑनलाइन वोटर कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको ये फॉर्म भरना होता है। इस फॉर्म को आपको डाउनलोड करके, फिल करके, आपको स्कैन करके आपको वहाँ पर अपलोड करना होता है, राइट। आपको भी पता होगा, अगर आप अप्लाई किए होंगे, अप्लाई कर रहे होंगे तभी आपको ये ज़रूरत पड़ा होगा। दोस्तों मैं एक वीडियो बनाया था वोटर कार्ड को अप्लाई कैसे करें, अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो देख सकते हैं। मैं आपको डिटेल में बताया था कि आप ऑनलाइन वोटर कार्ड के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। काफ़ी अच्छा वीडियो है, आप जाकर देख सकते हैं। उसी वीडियो में मैं आपको बताया था कि आपको age declaration form कैसे फिल करना है, इससे मैं अलग एक वीडियो बनाऊंगा, तो ये वीडियो आपके लिए आ चुका है। तो देख सकते हैं ये age declaration form है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस फॉर्म को किन किन लोगों को ज़रूरत है। अगर आपका उम्र 21 साल से ऊपर हो चुका है और अब जाकर आप फ्रेश वोटर कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तब आपको ये age declaration form को वहाँ पर अपलोड करना होता है। अगर आपका उम्र 18 साल, 19 साल, 20 साल है तो आप इस फॉर्म को आपको फिल नहीं करना पड़ेगा, आपको सिंपल इसे छोड़ देना है, आपको फिल करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपका उम्र 21 साल से ऊपर हो चुका है, 21 साल, 22 साल, 23 साल, जहाँ तक भी आपका हो चुका है और आप अभी तक वोटर कार्ड के लिए अप्लाई नहीं किए थे, अब आप अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको ये फॉर्म भरना होगा। अगर आप ये फॉर्म नहीं भरते हैं तो आपका वोटर कार्ड नहीं बनेगा। तो ये फॉर्म भरना काफ़ी ज़्यादा ईजी है, देख सकते हैं आप कितना छोटा मोटा कॉलम है, काफ़ी ज़्यादा ईजी है। बट मैं आपको बता देता हूँ कि आपको इस फॉर्म को किस तरीके से फिल करना है। तो फिल करने के लिए आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर दिया हुआ है, तो यहाँ पर आपको डालना है अपना नाम और यहाँ पर आपको डालना है अपने पिताजी का नाम या अपने माताजी का नाम, जिसका नाम आप वोटर कार्ड में आप डाल रहे हैं पेरेंट्स के सेक्शन में, तो उसका नाम आपको डालना है। और यहाँ पर आपको डालना है आरओ वाले सेक्शन में अपना पता, आई मीन अपना गांव का नाम डालना है। यहाँ पर आपको जी जो भी आपका गांव का नाम है यहाँ पर आपको डाल देना है। नीचे आते तो यहाँ पर आपको डालना है अपना, देख सकते दिया हुआ है कंस्टिट्यूएंसी, आई मीन आपको यहाँ पर डालना है अपना जहाँ पर आपका मतदान केंद्र है, मतदान केंद्र का नाम क्या है। देखिए बहुत सारे लोगों को क्या होता है कि स्कूल पर कॉलेज होता है जो गांव में या शहर में, वहाँ पर मतदान होता है तो उसका नाम होता है ये, वहाँ पर आपको मतदान केंद्र का यहाँ पर नाम डाल देना है। मतदान केंद्र, मतदान केंद्र का नाम डालने के बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको डालना है प्लेस, आप जहाँ से इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं वो प्लेस आपको डालना है और आपको डेट डालना है कब ये फॉर्म फिल कर रहे हैं। अब यहाँ पर आपको डालना है अपना सिग्नेचर, देख सकते हैं अब जिसका ये आप बना रहे हैं वोटर कार्ड उसका यहाँ पर सिग्नेचर होना चाहिए, कैपिटल में सिग्नेचर नहीं होना चाहिए, जो आप सिग्नेचर करते हैं उसी तरीके से यहाँ पर आपका सिग्नेचर होना चाहिए। तो काफ़ी ज़्यादा इजी है, मैं आपको एक बार इसे फिल करके दिखा देता हूँ आपको किस तरीके से फिल करना है। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर मैं इस फॉर्म को फिल कर चुका हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं मैं नाम दे दिया हूँ जिसके नाम से मैं अप्लाई कर रहा हूँ। उसके बाद उसके पिताजी का नाम और उसके गांव का नाम यहाँ पर डाल दिया हूँ। गांव के नाम में आप पोस्ट ऑफिस का नाम या आप अपने डिस्ट्रिक्ट का भी नाम ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसके बाद आप नीचे आते हैं तो आपका यहाँ पर वोटिंग जहाँ पर आपका वोटिंग होता है उसका नाम क्या है वो यहाँ पर मैं डाल दिया हूँ। डालने के बाद यहाँ पर आपको प्लेस एंड डेट डाल देना है। देख सकते हैं मैं जिस तरीके से डाला हूँ। डालने के बाद यहाँ पर आपको सिग्नेचर करवा लेना है। तो मैं जिसका अप्लाई कर रहा हूँ उसका सिग्नेचर, तो मैं सिग्नेचर इसलिए यहाँ पर नहीं करवाया हूँ क्योंकि ये जो है मैं आपको नहीं दिखा सकता किसी का सिग्नेचर, इसलिए मैं नहीं करवाया हूँ। तो आपको सिंपल यहाँ पर सिग्नेचर करवा लेना है। करवाने के बाद आपको सिंपल इसे स्कैन करवा लेना है। स्कैन कर सकते हैं या तो अपने मोबाइल से इसे फ़ोटो खींच लीजिए। खींच करने के बाद इसका क्वालिटी को आप घटाकर दो एम बी के अंदर कर लीजिए और आपको अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद आपको आगे का प्रोसीजर कर लेना है। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और आप अभी तक हमारे वोटर कार्ड वाले वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।